वेलकम बें गाईस, आज हम क्लास 12 बाइलोजी के चेप्टर 16 का पर्ट 7 पढ़ेंगे, अब हम पढ़ना है ग्रीन हाउस इफेक्ट एंड ग्लोबल वार्मिंग के बारे में, इन वर्ड्स के बारे में आपने पहले भी सुना होगा, बस इनी वर्ड्स को हमें यहाँ पे समझन देखो, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है, यह टर्म कहां से आया, यह आया एक फिनामिना से, जो की होता है कहां, ग्रीन हाउस के अंदर, अब इसको समझते हैं, यह होता क्या है, देखो, आपने के भी दिखा होगी, खेतों में इस तरीके से ग्रीन हाउस बनावा रहता है, इ इस तरी के से रहते हैं, इस green house के अंदर क्या होते हैं, plants जो है न, वो grow किया जाते है, छोटे-छोटे plants को grow किया जाता है, और generally यह कब grow किया जाते हैं, winters में, ठीक है न, बात समझना, अब देखो, winters में क्या होता है, जो temperature होगा, बाहर वो क्या होगा, कम होगा न, काफी कम हो और साथ में क्या लेके आती है? Heat, घर्मी भी लेके आती है तो ये green house के अंदर आईगी light और heat जो भी है ये यहाँ आ जाईगी अब यहाँ पर होगा क्या? जब heat यहाँ अंदर आ चुकी है कौन सी heat जो की सूरत से आ रही है? वो heat अंदर आने के अदर बाहर नहीं जा पाती ठीक है न? जो heat है वो एक बार अंदर तो आ जाएगी बढ़ बाहर नहीं जा पाईगी तो इसका मतलब क्या है? कि green house के अंदर जो heat है वो trap हो जाती है मतलब उसके अंदर जमा हो जाती है तो इससे क्या होगा? है ना winter में भी हम ऐसे बौदों को grow कर पा रहे हैं जो कि गर्मियों में grow करते हैं और ऐसा कैसे कर पा रहे हम greenhouse के अंदर temperature को बढ़ा के और वो temperature बढ़ कैसे रहे हो क्या रहे है सूरज की रौशनी जो है वो अंदर आ रही और इसी को बोलते है greenhouse effect clear है चलो अब आगे पड़ते है have you ever see a greenhouse क्या आपने कभी greenhouse को देखा है ठीक है देखा होगा आपने खेतों में यह रहता है it looks like a small glass house ठीक है small glass house की तरह देता है and is used for growing plants especially during winter तो जैसे मैंने आपको बताया है winter के time पे generally क्या करते है इसके अंदर plants को grow किया जाता है in a greenhouse the glass panel let the light in greenhouse में जो glass panel लगा रहता है वो light को तो अंदर आने देता है but does not allow heat to escape but heat को बाहर नहीं जाने देता therefore the greenhouse warms up green house का temperature बढ़ जाएगा very much like inside a car that has been parked in the sun for a few hours जब गाड़ी को धूप में कुछ time के लिए पार्क कर देते है तो उसके बात क्या होता है गाड़ी के अंदर कार के अंदर बहुत ज़्यादा temperature बढ़ जाता है गर्मी हो जाती है तो सेम इसी तरीके से greenhouse में भी होता है ठीक है the greenhouse effect is a naturally occurring phenomena that is responsible for heating of earth surface and atmosphere तो हमारा जो earth का surface है और हमारा जो atmosphere है उसका temperature बढ़ रहा है क्यों बढ़ रहा है क्योंकि due to greenhouse effect अब इस चीज को हम यहापे समझेंगे ठीक है क्या देखा हमने greenhouse effect की वज़े से हमारी जो earth का temperature है वो बढ़ रहा है ठीक है you would be surprised to know that without greenhouse effect the average temperature at surface of earth would have been a chilly minus 18 degree Celsius rather than the present average of 15 degree Celsius देखो क्या बुला उसने उसने बुला कि जो हमारे earth का temperature है वो एक normal temperature रहता है जिसमें इतने सारे living organs survive कर पाते हैं ठीक है average temperature वो मान के चल रहा है 15 degree Celsius ठीक है ना जैसे माल लो हमारी earth है उसमें generally average temperature है वो 15 degree Celsius है जिसमें की living organs जिन्दा रह सकते हैं ठीक है समझ रहो अब अगर यहाँ पे जो greenhouse effect होता है उसको हटा दिया जाए मतलब अगर earth पे greenhouse effect नहीं होगा तो उससे क्या होगा earth का temperature minus 18 degree Celsius हो जाएगा सोच सकते हो इस temperature पे कोई भी survive नहीं कर पाएगा इसलिए एक तरीके से हमारे दिमाग में यह बात समय में हमें कि जो greenhouse effect होता है वो जरूरी होता है earth के लिए ठीक है क्योंकि greenhouse effect की वजए से जो हमारी earth का temperature है वो थोड़ा सा ठीक रहता है बढ़ा हुआ रहता है ठीक है क्योंकि हमने देखा अगर greenhouse effect नहीं होगा तो temperature तो बहुत कम हो जाएगा ठीक है समय में आया बड़ आपको पता है हर चीज की एक limit होती है अगर earth का temperature बहुत जादा बढ़ने लगेगा तो उससे भी problem है अगर greenhouse effect बहुत जादा होने लगेगा तो उससे problem है तो उसी चीज को यहाँ पर हमें देखना है अब एक बार हम क्या करते है इसको पढ़ लेते है अब हमारे earth का जो outermost atmosphere है उसमें क्या होता है सूरज की जो light है वो आती है तो वो अपने साथ क्या लेके आती है एक तो light को लेके आती है साथ में किसको लेके आती है heat को लेके आती है बस अब इसी की मदद से हमें समझना है कि green house effect क्या होता है by the help of figure 16.6 तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे है sun ठीक है sun से क्या आ रही है solar radiation solar radiation अपने साथ क्या लेके आती है light को plus heat को ठीक है तो light और heat कहां पे आ रही है अर्थ पे आ रही है ठीक है ना तो अर्थ के surface पे ये light और heat आ गई clear अब अर्थ के surface ने क्या किया light और heat को absorb कर लिया जिससे क्या होगा अर्थ का surface जो है वो थोड़ा warm हो जाएगा गरम हो जाएगा फिर ये जो अर्थ का surface है ना ये re-radiate करेगा heat को समझ रहे हो यहाँ से पहले क्या हुआ solar radiation की वज़े से light और heat आई अब ये जो heat है इसको absorb कर लिया अर्थ के surface में फिर अर्थ का surface इसको दुबारा उपर भेज देता है इस जो heat को है ना दुबारा re-radiate कर देता है उपर को तो ये देखो उपर को उसने re-radiate कर दिया heat को ठीक है अब ये जो heat है ना ये heat कहां चली आती है outer space में मतलब ये बाहर चली जाती है बट बहुत कम heat बाहर जा पाती है समझ दो ना बहुत कम heat जो है वो यहाँ पर बाहर जा पाती है तो इसका मतलब क्या है जाजतर जो heat है वो यहीं आसपास present रहती है ठीक है अब समझते बात को देखो मैं फिर से एक और फिर उसको re-emit कर दिया, उपर भेज दिया दुबारा, तो फिर क्या हुआ, बहुत कम amount of heat जो है, वो escape हो गई, वो space में चली गई, ठीक है, वापस, बट, अब यहाँ पर greenhouse effect की बात आती है, तो देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा है, greenhouse gases, ठीक है, यह जो greenhouse gases होती है, यह क् surface heat को re-emit करती है, ठीक है न, अर्थ की surface क्या करती है, heat को re-emit करती है उपर को, उस heat को यह greenhouse gases absorb कर लेती है, समझ में आया, क्या होगा, अर्थ की surface जो है, जब इस heat को re-emit करेगी उपर को, तो इस heat को absorb कौन कर लेगा, greenhouse gases, clear, और greenhouse gases इसको outer atmosphere में नहीं जाने देगी, ठीक है न, greenhouse gases जो है, वो heat को outer atmosphere में नहीं जाने देगी, बलकि वो खुद उसको absorb कर लेगी, तो इससे क्या होगा, इससे होगा ये, कि अर्थ के आसपास का जो temperature है, या अर्थ के surface का जो temperature है, वो बढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीके न, सिमस रहो न, sun ने heat और light दी, मैं बार-बार repeat थो नही को re-emit कर दिया, बट लेकिन बहुत कम ही heat जो है, वो भार जा पाती है, जादतर heat को कौन absorb कर लेता है, greenhouse gases, ठीके न, और ये greenhouse gases उसको absorb करने का, फिर क्या करती है, दुबारा नीचे को re-emit करती है, ठीके न, दुबारा नीचे को re-emit करती है, अर्थ के surface पे, फिर अर्थ का surface फि हम इसी चीज को पढ़ेंगे नीचे, clouds and gases reflect about one-fourth of the incoming solar radiation, तो जो incoming solar radiation है, उसका one-fourth part reflect कौन कर देता है, clouds और gases, ठीक है, and absorb some of it, और कुछ जो radiation से उसको absorb कर लेता है, but almost half of incoming solar radiation fall on earth's surface, heating it, while a small proportion is reflected back, तो इससे हमें क्या पता चला, कि जो solar radiation आ रही है, उन solar radiation का जो जादतर part है, वो use हो जाता है, अर्थ के surface को heat करने में, बलकि जो छोटा सा part रहता है, heat का, वो ही reflect back हो पाता है, है न, बहुत सारा जो जो भी solar radiation आई है, उस solar radiation का बहुत कम ही part reflect back हो पाता है, जादतर part क्या हो जाता है, absorb हो जाता है, ठीक है, यह हमने देखा था, जिसके वेसे अर्थ का temperature बढ़ रहा है, अर्थ surface re-emit heat in the form of infrared radiation, but part of this does not escape into space as atmospheric gases, carbon dioxide, methane, absorb a major fraction of it, जैसे मैं आपको क्या बताया था, यह अर्थ का सर्फ, अर्थ था, ठीक है, अर्थ पे क्या हुआ, यहाँ यहाँ पे solar radiation आई थी, solar radiation आने के बाद क्या हुआ, कि जो अर्थ का surface है, उसने उसको absorb कर लिया था, solar radiation को, फिर इन solar radiation को वो re-emit करते हैं, उपर को, दुबारा, space की तरफ, but वो escape, मतलब बाहर नहीं जा पाती है, यह जो heat है, जो यह उपर को heat re-emit हो रही है, यह उपर नहीं जा पाती है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, greenhouse gases होती है, greenhouse gases क्या करती है, इस heat को absorb कर लेती है, ठीके न, the molecules of this gases radiate heat energy and a major part of which again come to earth's surface, thus heating it up once again, तो यह जो greenhouse gases थी, इन greenhouse gases ने पहले heat को absorb किया, उसके पाद दुबारा यह greenhouse gases क्या करती है, इस heat को नीचे, मतलब वर्थ के surface पे re-emit कर देती है, तो यह एक cycle चल रहा है न, continuous, और इस cycle क्यों इससे क्या होता है, अर्थ का temperature बढ़ता है, this cycle is repeated many a times, the above mentioned gases, अब यहाँ पर generally greenhouse gases क्यों सी होती है, carbon dioxide, methane are commonly known as greenhouse gases because they are responsible for greenhouse effect, तो यह जो gases है, greenhouse effect के लिए responsible है, और greenhouse effect क्या होता है, जहाँ पर अर्थ का temperature धीरे धीरे बढ़ना शुरूरू हो जाता है, उसी को बोलता है, greenhouse effect, बस इसमें एक चीज़ आपको ध्यान अखनी है, कि अर्थ का surface जो यह re-radiate कर रहा है, heat को, यह किस form में कर रहा है, infrared form में, ठीक है, infrared form में, इसको re-radiate करता है, अर्थ का surface, heat को, figure 16.7 में दिखा रहा है, relative contribution of various greenhouse gases to total global warming, देखो, global warming क्या होता ह है, कि अर्थ का temperature जो है, वो बढ़ रहा है, देरे-देरे increase हो रहा है, क्यों? greenhouse effect की वज़े से, और greenhouse effect क्यों हो आ रहा है, greenhouse gases की वज़े से, तो इसकी वज़े से क्या हो रहा है, green house effect आ रहा है, greenhouse effect की वज़े से क्या होगा, अर्थ का temperature बढ़ रहा है, जिसकी वज़े से एक term use करते है, global warming हो रही है, तो यहाँ पे कौन सी gases हो, सबसे ज़्यादा, यहाँ पे नुकसान कर रही है, वो है carbon dioxide, 60% carbon dioxide होती है, जो global warming के रिस्पॉनसिबल होती है, 20% है methane, और CFC है 14%, और N2O है 6%, तो देखो, एक important बात अपने को ध्यान के रखनी है, greenhouse effect अर्थ के लिए जरूरी है, क्योंकि हमने देखा था, अगर अर्थ में greenhouse effect नहीं होगा, तो temperature minus 18 degree Celsius हो जाएगा, बट लेकिन एक limit तक, अगर इन greenhouse gases का amount बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, तो अर्थ का temperature तो ब increase in the level of greenhouse gases has led to considerable heating of earth, leading to global warming, तो जैसे मैंने आपको बताया है, greenhouse gases का अगर लेवल बढ़ता जाएगा, तो उसकी वेज़े से क्या होगा, जो heat, अर्थ है वो heat होती जाएगी, जिसकी वेज़े से global warming होगी, during the past century, the temperature of earth has increased by 0.6 degree Celsius, तो 0.6 degree Celsius, अर्थ का temperature बढ़ा है, ठीक है, most of it during the last three decades, तो last three decades में generally temperature जो है अर्थ का वो बढ़ा है, ठीक है, अब आगे देखते हैं, scientists believe that this rise in temperature is leading to deteriorous change in the environment and result in odd climate change, बिल्कुल सही बात है, scientists जो है, वो believe करते हैं कि अगर इस तरीके से temperature बढ़ता रहेगा, तो उसकी वेज़े से क्या होगा, environment पे बहुत नुकसान होगा, साथ में जो climate change है, वो भी बहुत odd हो जाएगा, ठीक है न, मतलब, सर्दियां जल्दी से न जोना शुरू हो जाएंगे, और इसको एक word से define करते हैं, al-nino effect, तो al-nino effect क्या है, कि जब हमारा environment में change जाना शुरू होगा, climate change होगा, इसको बोलते है, al-nino effect, ठीक है, ध्यान रखना, thus leading to increase melting of polar ice caps, तो जो polar ice caps है, पूरे वो जो polar region में बरफ ही बरफ है, वो धीरे-धरे क्या होने लग जाएगी, melt होने लग जाएगी, as well as of other places like the Himalaya snow caps, तो Himalaya में जो भी snow caps हैं, वो भी पिखलना शुरू हो जाएंगे, अब क्या होगा, over many years, this will result in a rise in sea level, तो बरफ जब पिखलेगी, तो पानी बनेगी, पानी जसी कहां जाएगा, नदियों में जाएगा, समुद्र म लेवल है, यह न, पानी का जो लेवल है, वो बढ़ना शुरू हो जाएगा, उसके यह से क्या होगा, that can submerged many coastal areas, तो समुद्र के आसपास जो land वाले एरिया है न, वो तो डूब जाएंगे इस तरीके से, यह न, the total spectrum of change that global warming can bring about is a subject that is still under active research, अब यह जो global warming वाला topic है न, यह काफी जदा active research में है, क्योंकि देखो, क्या हो रहा है न, हमारी अर्थ पे जो pollution है, वो बहुत जदा बढ़ता जा रहा है, उसके वे से बहुत जदा harmful effects दिख रहे हैं अर्थ पे, तो उस पे active research continuously चल रही है, कि कैसे इसको रोका जा सकता है, how can we control global warming, कैसे control कर सकते हैं, the measures include cutting down use of fossil fuels, fossil fuel का कम से कम इस्तेबाल करना, क्योंकि fossil fuel से क्या बनता है, बहुत सारी greenhouse gases बनती है, improving efficiency of energy uses, ठीक है, energy uses की efficiency को बढ़ाना, जो भी आप energy source use कर रहे हो, वो efficiently आपको energy दे, बिना pollution फिलाए, या बहुत कम से कम pollution फिलाए, reducing deforestation, पेडों को कम से कम काटना है, बलकि reforestation करना, जिसे ब बलने, planting trees, पेडों को लगाना, and slowing down the growth of human population, और human population की growth को भी रोकना, जिस तेजी से बढ़ रही है, international initiatives are also being taken to reduce the emission of greenhouse gases into the atmosphere, तो international initiatives भी लिये हैं, बहुत सारी countries ने, कि हम क्या करेंगे, कम से कम greenhouse gases का emission करेंगे, जिससे हमारा environment बचा रहेगा, ठीक है, चलो, next topic पाते है, next topic है, ozone depletion in the stratosphere, तो देखो, stratosphere एक layer होती है, atmosphere की, वहाँ पे क्या मिलती है, हमें ozone मिलती है, और आपको पता है, ozone हमारे लेक काफी ज़्यादा useful होती है, है न, क्योंकि वो sun से आने वाली ultraviolet rays को रोग देती है, ठीक है, इसके बारे पढ़ते है, ozone का formula क्या होता है, O3, ठीक ह चलो, you have earlier studied in the chemistry, textbook of class 11th about bad ozone, bad ozone की बारे में आपने पढ़ा होगा, formed in the lower atmosphere, जिसे बोलते है, trophosphere, तो देखो, जो lower atmosphere वाली layer है, वो है, trophosphere, तो trophosphere पे एक हमें मिलती है, bad ozone, जो की क्या करती है, that harms plants and animals, plants और animals को ये harm करती है, ध्यान रखना, bad ozone कहां पे मिल रही है, trophosphere पे मिल रही है Good ozone कहां पे मिल रही है, stratosphere पे मिल रही है, ठीक है, there is a good ozone also, this ozone is found in the upper part of the atmosphere called the stratosphere, and it acts as a shield, absorbing ultraviolet radiation from the sun, तो सूरत से आने वाली ultraviolet radiation को ये stratosphere absorb कर लेती है, UV rays are highly injurious to living organisms, है न, इससे बहुचाता नुकसान हो सकता है living organisms को, किस से, UV rays से, since DNA and protein of living organisms, preferentially absorb UV rays, तो जो DNA होता है, जो protein होता है न, वो UV rays को absorb करता है, तो UV rays क्या करती है, highly injurious होती है, मतलब DNA को और protein को ये नुकसान पहुचाती है, बट लेकिन, जो ozone है, वो इस UV rays को absorb कर लेती है, जिस से UV rays जो है, वो हमारे अर्थ तक, मतलब उत्रा ज्यादा amount में नहीं पहुच पाती है, and its high energy breaks the chemical bond within these molecules, तो जो UV rays की high energy होती है, वो high energy क्या करती है, DNA के bond को तोड़ती है, proteins में जो bond से उसको तोड़ती है, और उससे नुकसान करती है, The thickness of the ozone in a column of air from the ground to the top of the atmosphere is measured in a term of Dobson unit, तो Dobson unit क्या है, एक term है, जिसकी मदद से हम measure करते हैं, thickness of the ozone, ठीक है, ध्यान रखना, ozone की जो thickness है, वो किसमें measure कर जाती है, Dobson unit में, clear, ground से लेके, top of the atmosphere तक, जैसे ground है, ground से यह top of the atmosphere है, ठीक है, तो इसके बीच में, ozone की thickness कितनी है, यह करते हैं, Du से measure, top of the unit, ozone gas is continuously formed by the action of UV rays on molecular oxygen, जो ozone gas है, वो continuously बनती भी रहती है, by the action of UV rays on molecular oxygen, बतलब, molecular oxygen पे UV rays पढ़ती है, और इस वज़े से ozone बनती है, इस line को भी हम यहाँ पर देखेंगे, and also degraded into molecular oxygen in the stratosphere, अब बात समझते हैं आपर, देखो, एक होता है formation होना, किसका, ozone का, एक होता है degradation होना, destruction होना, ozone का, ठीक है, तो होता क्या है, यह है, molecular oxygen, O2, इस O2 पे ozone act करी, ठीक है, ozone act किया, तो यह न, O plus O में तूट गया, मतलब, atoms अलग-अलग हो गया, ठीक है न, O plus O हो गया है, यहाँ पर, फिर, एक जो यह O है, यह O2 के साथ मिलेगा, atmosphere में, जो O2 होगी, उसके साथ मिलेगा, और क्या बना देगा, O3, तो इसमें, UV ने काम किया, देखो, यहाँ पर, पहले step में, ultra wallet ray ने, यहाँ पर involvement दिखाया, then destruction में क्या होता है, जो O3 होती है, उस पर UV ray पड़ती है, और, यह किसमें break हो जाती है, O2 plus O में, ठीक है, तो यहाँ पर destruction में भी UV ray involved है, तो यही चीज यहाँ पर लिखी वी थ तो यहाँ पर एक balance होना चीज है, कि जितना यहाँ पर degradation हो रहा है, उतना ही यहाँ पर formation होना चीज है, जितनी ozone खतम हो रही है, उतनी यहाँ पर बननी चाहिए, of late, the balance has been disrupted due to enhancement of ozone degradation by chlorofluorocarbon CFC, अब यह जो balance है न, इस balance को disturb कर दिया, किसने, एक gas ने, जिसका नाम है CFC, chlorofluorocarbon ठीक है, इस gas की वज़े से क्या हुआ, formation तो कम हो रहा है ozone का, बट destruction बहुत ज़्यादा हो रहा था, तो इसकी वज़े से क्या होगा, ozone का जब amount है, तो धीरे-धीरे कम होने लगा, ठीक है, अब यह कैसे हुआ इसको देखते हैं, CFC क्या है, chlorofluorocarbon find wide use as a refrigerants, यह जो fridge में जो gases use होती हैं, उसमें CFC का इस्तेमाल होता था, है ना, तो यह एक refrigerants की तरह use होते थे, अब नहीं होते हैं, क्योंकि अभी ban हो चुगे हैं यह, क्योंकि पता चला कि यह तो ozone को नुकसान पहुचा रहे हैं, इसलिए, हाँ, CFC is discharged in the lower part of atmosphere, move upward and reach stratosphere, तो CFC जब discharge करी जाती है lower part of atmosphere मे तो धीरे-धीरे यह ऊपर जाती है, CFC, और कहां पहुच जाती है stratosphere में, अब इस stratosphere में क्या होता है, in stratosphere, UV rays act on them, releasing chlorine atom, तो क्या होगा है यहाँ पर, CFC जो है वो stratosphere में, उस पर UV ray पढ़ेगी, UV ray पढ़ता ही, CFC break हो जाएगी, और एक chlorine atom जो है है यहां से release हो जाएगा, अब यह chlorine atom कहां पे जाएगा, ozone पे जाएगा, और ozone को O plus O2 में break कर देगा, ठीक है, तो CFC इस तरीके से responsible होती है, ozone को break कर निकले, chlorine degrades ozone releasing molecular oxygen, तो chlorine क्या करेगा, ozone को degrade कर देगा, और उसके राद एक molecular oxygen को यहां पे release कर देगा, with these atoms acting merely as catalyst, अब यह important है, देखो, जो chlorine atom है, यह chlorine, यह chlorine atom न, catalyst की तरहे काम कर रहा है, समझते हो, catalyst क्या होता है, catalyst ऐसे agents होते हैं, जो rate of reaction को बढ़ा देते हैं, मतलब इस reaction को fast करते हैं, यह catalyst, ठीक है, तो यहाँ पे जो chlorine है, वो क्या है, catalyst की तरहे काम कर रहा है, और एक important बात क्या होती है, जो catalyst होते हैं, वो reaction मे involve नहीं होते, मतलब जैसे यह यहाँ पर chlorine atom ने इसको break कर दिया but reaction जैसी complete होते है इसके आद यह chlorine as such अलग हो जाते है जो catalyst होता है इस case में catalyst होने chlorine वो नहीं अलग हो जाते है और फिर यह chlorine जो है दूसरी reaction में involved हो जाएगा ठीक है reaction फिर यह वाली complete होगी फिर chlorine अलग हो जाएगा, फिर यह कोई और reaction में इस तरीके से involved होगा, तो देखो क्या लिखा है chlorine atoms are not consumed in the reaction, consumed नहीं वह वो अलग से निकल गया, hence whatever CFC are added to the stratosphere, they have permanent and continuous effect on ozone तो आप देख रहे हो, अगर CFC एक बार stratosphere में आ गया, तो वो continuous यहाँ पर degradation ऐसे करता रहेगा, फिर यहाँ पर chlorine निकलेगा, वो chlorine फिर ozone को break करता रहेगा, तो continuously यहाँ पर breakage चलता रहेगा although ozone depletion is occurring widely in the stratosphere, तो stratosphere में जो ozone की layer है, वो deplete हो रही है the depletion is particularly marketed over the antarctica region, but generally जो depletion में दिख रहा है, बहुत जादा जो depletion दिख रहा है, ozone का वो कहाँ पर दिख रहा है antarctica region में दिख रहा है, this has result in formation of a large area of thin ozone layer commonly called as ozone hole ozone hole का मतलब यह नहीं है कि वहाँ पर ozone है ही नहीं, ozone hole का मतलब यह है कि वहाँ पर जो ozone की layer है ना, वो बहुत जादा पतली है, बहुत जादा thin है तो इसको एक बार हम figure 16.8 में देख लेते हैं तो देखो, यहाँ पे दिखा रहा है कि ozone hole in the area above antarctica shows in purple color, तो यह पूरा यहाँ पे यह दिखा रहा है ozone का hole दिखा रहा है ठीक है ना, और यहाँ पे ozone layer जाए है, वो thinnest है, मतलब बहुत जादा पतली है यहाँ पे, ठीक है ओके अच्छा, एक question था कि जो ozone की thickness होती है उसको किस से measure करते हैं, कौनसी unit होती है, अभी हमने पढ़ा था तो comment box में लिखिए, please answer UV radiation of wavelength shorter than UVB अब देखो, UV radiation में different wavelength की radiations होती है तो ऐसी radiations जिनकी wavelength short होती है as compared to UVB UVB क्या है एक UV radiation का type है ठीक है, तो इसमें confuse मत हो ना UVB एक type है UV radiation का, और UVB की जो wavelength होती है ना, वो longer होती है बट इसके UVB के compare में जो बाकी radiation है, जिनकी wavelength short है, उनका क्या होता है, are almost completely absorbed by earth atmosphere तो ये sun है ठीक है ये sun हो गया ये earth है, ठीक है तो इससे जो UV radiation आ रही है उन UV radiations में से ऐसी radiation जिनकी wavelength short है, वो तो generally यहाँ पर क्या होती है, completely absorbed हो जाती है और वो न earth तक मतलब properly पहुँच नहीं पाती है, ठीक है, तो वो कुछ खास नुकसान पहुचा नहीं पाएंगी given that ozone layer is intact तो यहाँ पर ozone जो है वो इसको absorb कर लेती है, but UVB damages DNA and mutate, mutation में अकर जो UVB radiation होती है, वो dangerous होती है, ये DNA को damage कर सकती है, जिसकी वज़े से mutation हो सकता है, ठीक है na UVB, generally होता क्या है कि 90% जो UVB है, वो भी absorb हो जाती है, ozone से, बड़ जो 10% अर्थ के surface पे आ जाती है, UVB radiation वो नुकसान करती है It causes aging of skin, aging कर सकती है skin की, damage to skin cells है na, and various types of skin cancer भी ये कर सकता है In human eye, cornea absorbs UVB radiation तो हमारी eye में जो cornea layer होती है, वो absorb करती है UVB radiation को, and a high dose of UVB causes inflammation of cornea, और अगर high dose UVB की पहुचे गी, cornea में, तो cornea में inflammation हो जाएगा, called snow blindness, तो question आता है कि snow blindness किस से होता है, तो आपको बोलना है UVB से होता है, तीक है, एक question आता है then cataract भी ये कर सकता है such exposure may permanently damage the cornea, और इसके से cornea, पुरी तरीक से damage हो सकता है, recognizing the deteriorate effect of ozone depletion अब देखो, बहुत सारी जो countries है, उन्होंने ये छे realize करी कि ozone जो है, वो खतम हो रही है और जिसकी विए से बहुत बुरे-बुरे नुकसान यहां पे हमें हो सकते हैं या हो रहे हैं An international treaty known as Montreal Protocol was signed at Montreal Montreal का है, Canada में in 1987, effective in 1989 तो यहां पे क्या है न, Montreal Protocol में बहुत सारी countries ने न, sign किया क्या sign किया, to control the emission of ozone depleting substance countries जो है, उन्होंने शपत ली या उन्होंने sign करा, कि हम क्या करेंगे न, कम से कम, ozone depletion वाली जो gases है, या ozone depletion वाली जो substance है उसका कम से कम emission करेंगे ताकि हमारी जो ozone है, वो बची रहे ठीक है, subsequently many more efforts has been made and protocol has let down defined road map, तो जो protocol का main मकसद था, वो road map पे आ चुक है, मतलब वो effectively काम करने लगा था जिसकी वेशे क्या हुआ, countries जो हैं बहुत सारी, उन्होंने न, इस जो ozone को खराब करने वाली gases हैं, उसका कम से कम इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, हमने उपर एक gas के बारे पढ़ा था, जो ozone के depletion में involved थी, जो की थी CFC, तो यहाँ पे लिखा भी है separately for developed and developing countries, तो developed and developing countries ले जो ये defined road map था न, थोड़ा अलग अलग था, for reducing the emission of CFC, ताकि CFC का कम से कम इस्तेमाल किया जा सके, है न, and other ozone depleting chemicals, और ऐसे chemicals का भी कम से कम इस्तेमाल किया जा है, जो ozone को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो ये topic खतम हो चुका है next topic, next video में करेंगे, and till then, thank you so much bye bye